हेलो दोस्तों, मैं rishi anand आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये data interpretation for CAT by Arun Sharma solution series है और इस सीरीज़ में आपको एक data interpretation हम लेंगे और उसी का जो भी इससे रिलेटेड जितने भी सवाल होंगे ना उसका हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, तो ये जो data interpretation हम लोग लेने वाले हैं वो कौन से बुक के लेंगे, ये आपको how to prepare for data interpretation है जो कि कैट की बुक है और ये arun sharma के द्वारा लिखी गई बुक है। तो उसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। तो हमारे यह Lecture 9 है और इस Lecture 9 में हम लोग बार चार्ट का हम लोग data interpretation लेने वाले हैं और इसमें जो क्वेश्चन रिलेटेड है हमारा 1 से लेकर 4 तक है। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी जो एसएससी सीजीएल का प्रिपरेशन कर रही है या फिर सीएचएसएल के एग्जामिनेशन का, या फिर आपका सीपीओ का एग्जामिनेशन हो गया, या फिर ibps bank po clerk हो गया, या आपका कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो गया, cat_mat_xat कोई भी होता है तो। ठीक है, ऐसे एस्पिरेंट के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होगी। ठीक है, तो अगर आपको इस वीडियो का अगर आपको PDF फॉर्मेट चाहिए होगा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ जो मेरा व्हाट्सएप का जो लिंक है और जो मेरा टेलीग्राम का जो लिंक है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे भी मैं वीडियोस के लिंक डाल देता हूँ। ठीक है, आप चाहो तो मेरे साथ वहाँ से जुड़ सकते हो। साथ ही साथ अगर आप subscribe कर लोगे तो उससे भी आपको नोटिफिकेशन हर चीज़ की मिल जाया करेगी। ठीक है, चलिए अब लेट नहीं करते हैं, हम लोग देखते हैं कौन सा data interpretation और उससे रिलेटेड जितने भी सवाल है वो करते हैं हम लोग। ठीक है, हाँ, तो जो हमारा data interpretation है उसका लिए कुछ डायरेक्शंस हैं जो ऊपर लिख रखा गया और एक चार्ट बार चार्ट दे रखा गया है। ठीक है, direction for question number 1 to 4, study the following bar chart figure 3.6 to answer the questions. ठीक है, देखिए ये हमारे पास एक बार चार्ट है जो कि सेल ऑफ सेलुलर फोन्स का है। ठीक है, तो ये सेल हमें दिखाया जा रहा है बार चार्ट में, मतलब हर ईयरली दिखाया जा रहा है। नीचे हमारा ईयर्स है और कितना बिका है वो ऊपर में हमें बताया जा रहा है। ठीक है, अब इससे रिलेटेड जितने सवाल होंगे ना वो हमें यहाँ पे बताने हैं। ठीक है, जैसे इससे रिलेटेड जो सवाल है, पहला सवाल ये है कि the percentage increase in sales from 2011 to 2012 was. ठीक है, हमें परसेंटेज इंक्रीज बताना 2011 से लेकर 2012 में जो इंक्रीमेंट हुआ ये चीज़ हमें यहाँ पे बताना। तो 2011 में आप देखोगे तो कितना हो रहा है आपको 18,000 है और 2012 में कितना हमारा 40,000 है। ठीक है, मतलब 18,000 से कितना हो गया हमारा 40,000 हो गया। ठीक है, तो हमें परसेंटेज इंक्रीज बताना, तो परसेंटेज इंक्रीज बताना, तो परसेंटेज इंक्रीज कैसे निकालेंगे हम लोग, 40,000 हो गया। ठीक है, कितना था हमारा 18,000 था और नीचे में कितना ले लेंगे हम लोग 18,000 ले लेंगे। ठीक है, और इंटू क्या हो जाएगा हमारा 100। बस हमारा इससे क्या निकल जाएगा परसेंटेज इंक्रीज निकल जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका कितना 22,000 हो जाएगा ना ऊपर में। ठीक है, ये 22,000 हो गया, नीचे हमारा आपका कितना हो जाएगा 18,000 हो गया, इंटू 100 कर लेंगे। ये तीन जीरो तीन जीरो यहाँ से कैंसिल आउट हो गया और ये हो जाएगा आपका नौ चला जाएगा और ये कितना हो जाएगा ग्यारह से, ठीक ठीक है। अब जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा कितने एक सौ बाईस परसेंट, ठीक है। तो वन ट्वेंटी टू परसेंट से हमारा क्या हुआ, इंक्रीज हुआ है 2011 से लेकर 2012 में। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए होगे इस सवाल को। चलिए बढ़ते अपना अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। The sum of sales of cellular phones in the years 2009 and 2011 is equal to to that in. देखिए हमारे पास जो सेल्स जो है सेलुलर फोन्स बराबर है, कौन से ईयर के बराबर है वो हमें यहाँ पे बताना है। चार ऑप्शन है हमारे पास। सबसे पहले देख लेते हैं 2009 में कितना हुआ है सेल्स, तो तीस हज़ार का सेल्स हुआ है, और 2011 में कितने का हुआ है, तो अठारह हज़ार का हुआ है। तो एक तो आपको तीस हज़ार है और दूसरा कितना आपको अठारह हज़ार है। सबको जोड़ोगे तो ये आ जाएगा कितना फोर्टी एट थाउजेंड, मतलब अड़तालीस हज़ार टोटल हमारा क्या आ रहा है सेलुलर सेल्स से फोन्स का सेल का आ रहा है, ठीक है। तो देख लेते हैं अड़तालीस हज़ार किसका है, तो टू थाउजेंड सेवन में हमारा फोर्टी एट थाउजेंड हुआ है जो उसके बराबर है, ठीक है। तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए सवाल को। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये, the two years between which the rate of change of cellular phones is minimum are, ठीक है। देखिए दो साल के बीच का जो हमारा rate of change of cellular phones है, ठीक है, वो हमें बताना है कि सबसे मिनिमम किसमें है, ठीक है, रेट, ठीक है। तो पहला क्या हमारे पास ऑप्शन 2007 एंड 2008, 2007 और 2008 में देखोगे तो कितना हो रहा है आपका, ये हो रहा है आपका 8000 का चेंजेस हो रहा है, ठीक है। और उसके बाद क्या बोले यार 2009 और 2010, 2009 और 2010 यहाँ पे आपको देखोगे तो 30,000 और 25,000 है, मतलब कितने का चेंज हो रहा है यहाँ पे 5,000 का चेंजेस हो रहा है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है बोथ वन एंड टू, ठीक है, मतलब ए और बी, ठीक है। 2011 एंड 2012 है तो 18,000 से 40,000, यहाँ तो बहुत आपको करीबन यहाँ पे 22,000 का चेंजेस हो रहा है, ठीक है। लेकिन हमसे क्या बोला गया कि मिनिमम, मिनिमम कौन सा, तो मिनिमम आप देखोगे तो ये 5000 वाला चेंज क्या आपका मिनिमम है, तो बी ऑप्शन क्या होना चाहिए यहाँ से करेक्ट हो जाना चाहिए। क्लियर है बात, समझ गए सवाल को। चलिए बढ़ा जाए, अगला सवाल देख लेते हैं। हाँ तो इस डी आई का ये अंतिम सवाल है और इसमें क्या बोला जा रहा है, the difference in the sales of the cellular phones for the years 2007 and 2009 is, हमें डिफरेंस बताना है, सेल में बताना है, सेलुलर फोन्स के जो सेल्स हुए हैं 2007 और 2009 का जो डिफरेंस है ये हमें बताना है। 2009 में अगर देखते हैं तो कितना है, तीस हज़ार है, ठीक है, और 2007 में देखते हैं कितना 48,000 है, तो 48,000 है और यहाँ पे कितना 30,000 है, तो 30,000 दोनों को माइनस कर दिया तो ये आ जाएगा कितना 18,000 आ जाएगा, कितना 18,000 आ गया। तो 18,000 का हमारा क्या है डिफरेंस है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा, डी ऑप्शन क्या होगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, 18,000 यूनिट्स।
क्लियर है हमारा यहाँ से, समझ गए इस सवाल को भी, ठीक है। देखिए सिंपल सा डीआई था, तो ऐसे ही सवाल आपको एग्जामिनेशन में पूछ देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो अगले वीडियो में मैं अगले लेक्चर में दूसरा एक और डीआई लेकर आऊँगा। तो आपको ये डीआई कैसा लगा, आपको ये सॉल्यूशन जो मैंने आपको प्रोवाइड किया ये कैसा लगा, प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching our video and best of for your future.